प्यारे बच्चों नमस्कार, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल आज के बीसी गुरु में। मैं आज फिर हाजिर हूँ एक न्यू वीडियो के साथ, एक न्यू टॉपिक के साथ। आज का जो टॉपिक है वो है पृष्ठीय क्षेत्रफल और आयतन। इसमें हम बेलन के आयतन की चर्चा करेंगे। एक्सरसाइज 13.6, हम आपको पेज संख्या भी बता देते हैं। तो पेज संख्या है ये 276, ठीक है। तो 276 पेज संख्या पे क्वेश्चन नंबर 7 है एक्सरसाइज 13.6 का। तो चलिए पहले हम क्वेश्चंस को पढ़ते हैं, उसके बाद इसको हल करने का प्रयास करते हैं। तो क्वेश्चन है, शीशे की एक पेंसिल, lead pencil, लकड़ी के एक बेलन के अभ्यंतर में ग्रेफाइट से बने ठोस बेलन को डालकर बनाई गई है। पेंसिल का व्यास 7 mm है और ग्रेफाइट का व्यास 1 mm है। यदि पेंसिल की लंबाई 14 सेंटीमीटर है तो लकड़ी का आयतन और ग्रेफाइट का आयतन ज्ञात कीजिए। प्यारे बच्चों, मैं कुछ एक पेंसिल का प्रारूप दिखा रहा हूँ। यहाँ देखेंगे आप, ये पेंसिल है, ठीक है। इनका ये कहना है कि ये पेंसिल 14 सेंटीमीटर लंबी है और ये जो पेंसिल का व्यास है वो 7 mm है। ये देखिए, ये 7 mm ऐसे मान लीजिए, ये 7 mm है। और ग्रेफाइट का जो व्यास है, जो काला काला हिस्सा आपको इसमें दिख रहा होगा, ये काला वाला हिस्सा, ये क्या है, ये लेड है और इसका व्यास ये 1 mm बता रहे हैं। तो देखिए, जो जो चीज़ हमको दी गई है उसको हम पहले लिख लेते हैं और उसके आगे क्वेश्चंस को हल करने का प्रयास करेंगे। तो देखिए क्या दिया है हमको, क्या दिया गया है। पहले तो हम फिगर बना लें इसका। तो फिगर जब बना लेंगे तो कुछ इस तरह से देखिए फिगर हमारा बनेगा। बहुत बड़ा फिगर हम नहीं बनाएंगे, ठीक है। ये बेलनाकार पेंसिल है, इसमें 1 mm व्यास का एक लेड पड़ा हुआ है। इस तरीके से ये पेंसिल है। इसकी जो लंबाई क्या है, पेंसिल की लंबाई 14 सेंटीमीटर है, ये ऊंचाई हो जाएगी 14 सेंटीमीटर।
ये देखिए पेंसिल का व्यास है, कितना है, सात एम एम है, और ये लेड का व्यास है, ये, ये है 1 एम एम। ठीक है, ये बात क्लियर हो गई। अब यहाँ पर देखेंगे कि लिखिए दिया है, दिया है पेंसिल का व्यास बराबर सात एम एम। तो जब पेंसिल का व्यास सात एम एम हो गया तो पेंसिल की त्रिज्या क्या हो जाएगी, ये त्रिज्या मान लीजिए आर है, तो ये आर बराबर हो जाएगी सात बटे दो बराबर तीन दशमलव पाँच एम एम। ठीक है, इसको उसके बाद ग्रेफाइट जो है, ग्रेफाइट का व्यास बराबर 1 एम एम, तो इस, इसको मान लीजिए आर छोटी त्रिज्या, इसकी त्रिज्या छोटी आर से मान लेते हैं, बराबर हो जाएगा एक बट्टे दो एम एम, या ये हो जाएगा zero point five M M. ये बात क्लियर हो गई। अब यहाँ पर देखिएगा कि हमको ज्ञात क्या करना है, पेंसिल लकड़ी का आयतन ज्ञात करना है। ये लकड़ी है जो रंगा हुआ भाग है, ये भाग पूरा लकड़ी का है। तो देखिए लकड़ी का आयतन कैसे ज्ञात करेंगे कि हम क्या करेंगे कि लकड़ी का आयतन निकाल लेंगे, त्रिज्या आर साढ़े तीन दी गई है हमको, और इससे ग्रेफाइट का व्यास निकाल, आयतन निकाल लेंगे, और ग्रेफाइट के आयतन को पेंसिल के आयतन में से घटा देंगे तो हमको लकड़ी का आयतन निकल आएगा। ठीक है, ये मिलीमीटर हो गया। अब यहाँ पर देखेंगे सेंटीमीटर बनाएंगे तो 10 का भाग दे देंगे इसको। इसी को देखिएगा थोड़ा सा इस तरह से देखते हैं कि कैपिटल आर बराबर तीन दशमलव पाँच बटे दस, ये बराबर हो जाएगा zero point three five centimetre. ऐसे ही इसको देखिएगा, दिख रहा होगा आपको, हाँ जी बिल्कुल, और स्मॉल are बराबर हो जाएगा जीरो दशमलव पाँच बटे दस, तो ये बराबर हो जाएगा zero point zero five centimetre. तो ये दोनों वैल्यू हमको सेंटीमीटर में मिल गई, ठीक है। आर जो त्रिज्या है ग्रेफाइट की त्रिज्या है, ग्रेफाइट की रॉड की, और कैपिटल आर है वो लकड़ी की पेंसिल का की त्रिज्या है। अब देखिए ये बेलनाकार आकृतियां हैं, यहाँ पर देखेंगे ये, ये आपकी ग्रेफाइट की छड़ है या रॉड कह लीजिए इसको, ये वाला हिस्सा जो है अंदर जो इसमें फंसा हुआ है। तो अब लिखिए बेलन का आयतन, ये एक्चुअल में जो बेलन होगा ये खोखला बेलन होगा, तो आप चलिए खोखला ही लिख दीजिए, खोखले बेलन का आयतन। बेलन का आयतन कितना होता है, ये हो जाएगा pi R square H minus ये जो ग्रेफाइट की छड़ है तो ये भी ये हो जाएगा, सॉरी ये कैपिटल आर हो जाएगा और ये हो जाएगा पाई आर स्क्वायर एच। ठीक है, यहाँ तक चीज़ें क्लियर हो गई, नोट कर लीजिए। तो प्यारे बच्चों यहाँ पे देखिए हम अगर इस, इस बेलन का आयतन ज्ञात कर लें, यानी लकड़ी की पेंसिल का आयतन ज्ञात कर लें और उसमें से हम इस ग्रेफाइट का आयतन घटा दें तो हमको खोखले बेलन का आयतन मिल जाएगा। तो अब देखिए हम इनको अलग-अलग निकालते हैं, ठीक है, निकालते हैं, दिख रहा होगा आपको, ये पूछ रहा है कि लकड़ी का आयतन, तो लकड़ी, लकड़ी कैसी है, बेलनाकार, बेलनाकार का आयतन बराबर कितना हो जाएगा प्यारे बच्चों, जो इसकी त्रिज्या आ रहा है तो ये हो जाएगा pi R square, sorry capital R रहेगा एच। तो प्यारे बच्चों देखेंगे कि ये हो जाएगा पाई का मान बाईस बटे सात, आर का मान कितना दिया गया है, ये हो जाएगा जीरो दशमलव तीन पाँच इंटू ये स्क्वायर है इंटू एच का मान कितना दिया चौदह। तो देखिए सात से चौदह दो बार काट दीजिए आप, तो ये हो जाएगा बाईस गुणा दो, ये वाला दो और ये बाईस, और गुणा ये हो जाएगा जीरो दशमलव तीन पाँच गुणा जीरो दशमलव तीन पाँच। इसको गुणा करेंगे आप तो प्यारे बच्चों आप इसको देखेंगे कि जब इसको गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा चवालीस, बाईस दूनी चवालीस गुणा, और इन दोनों को गुणा कर लेंगे तो ये हो जाएगा जीरो दशमलव वन टू टू फाइव, और इसको जब आगे गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा five point three nine centimetre square. ये किसका आ गया? लकड़ी का आयतन आ गया। बात क्लियर हुई? नोट कर लीजिए इसको। चलते हैं नेक्स्ट पेज पे। चलिए अब ग्रेफाइट का आयतन, आयतन निकालते हैं। तो आप लिखेंगे ग्रेफाइट का आयतन, ग्रेफाइट का आयतन हो जाएगा पाई आर स्क्वायर एच। तो देखिए पाई का मान फिर बाईस बटे सात इंटू आर का मान कितना था, आर का मान था, देखिए हम दिखा देते हैं आपको ना हो, देखिए ये तो किसमें था, मिलीमीटर में था, और इसको हमने सेंटीमीटर में कन्वर्ट किया तो ये हो गया zero point zero five centimetre. ठीक है, जीरो पॉइंट जीरो फाइव सेंटीमीटर, तो ये हो गया zero point zero five centimetre. तो ये आर का मान हो गया, तो इसका ये वर्ग हो गया और इंटू एच कॉमन रहेगा दोनों में चौदह। तो देखिए फिर यहाँ पे हो जाएगा, आप चाहें तो ये सात से चौदह दो बार काट दीजिए, तो ये हो जाएगा बाईस गुणा, ये वाला दो यहाँ लिख दीजिए गुणा, अब इसका गुणा कर लीजिए। चलिए रफ वर्ग यहीं पर कर लेते हैं, तो ये हो जाएगा जीरो पॉइंट जीरो फाइव और जीरो पॉइंट जीरो फाइव में गुणा कर दीजिए। ठीक है, तो पचम पच्चीस ये हो गया। अब यहाँ पर देखेंगे जीरो, फिर यहाँ पर क्या करेंगे, क्रॉस करेंगे, जीरो को गुणा पाँच में जीरो, जीरो का जीरो जीरो, जोड़ देंगे पाँच दो जीरो। ठीक है, अब यहाँ देखिए दशमलव के बाद ये दो अंक हैं, दशमलव के बाद दो अंक हैं, यानी दशमलव के बाद चार अंक हैं, तो एक दो तीन चार, ये देखिए इसका निकला हल, तो zero point zero zero two five. इनका आपस में गुणा करेंगे तो इसमें देखिए बाईस दूनी चवालीस हो गया गुणा zero point zero zero two five, तो चवालीस का गुणा कर दीजिए इसमें, तो ये हो जाएगा प्यारे बच्चों चार पंजे बीस हासिल दो, चार दूनी आठ और दो दस। ठीक है, चार एक जीरो हो जाएगा। फिर ये देखिए चार पंजा बीस हासिल दो, चार दूनी आठ नौ दस का सुपर हासिल एक, फिर ये एक यहाँ आ जाएगा और चार ये आ गया। ठीक है, जो लीजिए इसको zero zero one one zero. देखिए दशमलव बाद चार अंक है ना, तो एक दो तीन चार ये आ जाएगा। तो प्यारे बच्चों ये आ जाएगा जीरो दशमलव एक एक, आगे तो कुछ है नहीं, सेंटीमीटर क्यूब ये आ, आ गया। अब देखिए लकड़ी का आयतन आपको ज्ञात करना है। ठीक है, तो आप लिखेंगे लकड़ी का आयतन, लकड़ी का आयतन बराबर ये हो जाएगा खोखले बेलन का आयतन, खोखले बेलन का आयतन। तो ये देखिए खोखले बेलन का आयतन हो जाएगा पाई आर स्क्वायर एच, यानी लकड़ी के बेलन का आयतन हो जाएगा minus pi R square H. ठीक है, हमने पीछे दिखाया है, फिर दिखा दें। देखिए हमने यहाँ लिखा था ना खोखले बेलन का आयतन, तो इसमें से क्या होगा कि ये जो बेलन है हमारा, ये, ये इसको ठोस बेलन मान के ये हमने लिखा पाई आर स्क्वायर एच, और इसमें से ग्रेफाइट की छड़ का वॉल्यूम घटा देंगे तो हमें खोखले बेलन का आयतन निकल आएगा। जो खोखले बेलन का आयतन निकलेगा वही लकड़ी का आयतन होगा। ये हमने निकाला है 5.39 सेंटीमीटर स्क्वायर क्यों निकाला है, और ये देखिए हुआ है 0.11 सेंटीमीटर क्यूब। तो आप घटा लेंगे 5.39.11 घटा लीजिए तो ये हो जाएगा 8, ये 2, ये 5। तो प्यारे बच्चों ये हो जाएगा 5.28 सेंटीमीटर क्यूब। ये लकड़ी का आयतन हो गया। ग्रेफाइट का आयतन हमने ऊपर निकाला है, देखिए ये आप लिख सकते हैं यहाँ पे ग्रेफाइट का आयतन। एक तो प्रश्न में ये पूछा गया था और इन्होंने पूछा है लकड़ी का आयतन। ये आपका आंसर हो गया। तो प्यारे बच्चों मुझे आशा है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आपका दिन शुभ हो।